हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी। तो ये वीडियो जो हम class 9 का english का Sample Paper सॉल्व कर रहे थे तो उसी का part 2 वीडियो है। और इससे पहले पार्ट 1 के वीडियो में हमने इस Sample Paper का सेक्शन बी यानी कि ग्रामर वाला पूरा सॉल्व कर लिया था। और मैंने आपको उस वीडियो में बोला था कि जो मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा यानी कि ये वीडियो जो मैं बना रहा हूँ इसमें हम सेक्शन ए यानी कि रीडिंग स्किल्स वाले क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो इसीलिए आज के इस वीडियो में हम सेक्शन ए में जितने भी क्वेश्चंस दिए गए हैं उनको हम सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। और देखिए सेक्शन ए जो है हमारा रीडिंग स्किल्स वाला, इसमें हमें टोटल 2 पैसेज दिए गए हैं और ये हमारा सेक्शन ए टोटल 20 मार्क्स का है, 20 मार्क्स का। तो इसमें हमें 2 पैसेज दिए गए हैं। तो फर्स्ट पैसेज जो है ये हमारा 10 नंबर का है और जो सेकंड पैसेज आएगा वो भी हमारा 10 नंबर का ही होगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए हमें फर्स्ट क्वेश्चन जो है ये एक पैसेज वाला दिया गया है, यानी कि यहाँ पर क्या कहा गया है, read the passage given below, यानी कि ये जो पैसेज आप देख रहे हैं पूरा, इसको सबसे पहले आपको केयरफुली रीड करना है, ठीक है। इसमें हमें टोटल 3 पैराग्राफ दिया गया है, ये फर्स्ट, इसके बाद ये सेकंड और ये थर्ड। तो आप सबसे पहले इस पैसेज को बहुत ही ध्यान से पढ़ लेना। मैंने इसे पढ़ लिया है, अब मैं आपको इसके क्वेश्चन आंसर कराऊंगा, ठीक है। ये Sample Paper का पीडीएफ मैं आपको Telegram Group पर सेंड कर दूंगा, वहां से डाउनलोड करके और आप अच्छे से ये जो पैसेज है इसको पढ़ सकते हैं। तो Telegram Group आपने ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, उस लिंक पर क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए अब हम इसके क्वेश्चंस को करते हैं। सबसे पहले आपको मैं एक बार जो ये पैसेज दिया गया है ये किसके ऊपर दिया गया है वो मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। तो ये जो पैसेज हमें दिया है ये हमें कम्युनिकेशन स्किल्स के ऊपर दिया गया है, ठीक है। यानी कि हम अपने कम्युनिकेशन स्किल को किस तरह से इम्प्रूव कर सकते हैं और क्या इसके इम्पोर्टेंस है हमारे लाइफ में, इन्हीं सब चीज़ों के बारे में इस पैसेज में बताया गया है, ठीक है। अब चलिए इसके क्वेश्चन आंसर को करते हैं। तो देखिए हमें क्या कहा गया है, based on your understanding of the passage answer the questions given below. तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, according to the writer on what basis does people जज, इवेल्युएट, प्रमोट और ब्लॉक यू। और इसका आंसर हमें पैराग्राफ 1 से बताना है, यानी कि जो राइटर है उसके अकॉर्डिंग लोग आपको किस बेस पर जज करते हैं, यानी कि किस बेस पर आपके बारे में फैसला लेते हैं, किस बेस पर आपको प्रमोट करते हैं या फिर ब्लॉक करते हैं, यानी कि पसंद या फिर नापसंद किस बेस पर आपको लोग करते हैं। तो इसका जो आंसर है वो हमारा क्या हो जाएगा, देखिए मैं आपको इसका आंसर दिखा देता हूँ। हमें पैराग्राफ 1 से बोला गया था इसका आंसर करने के लिए।
तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है पीपल विल जज, इवेलुएट, प्रमोट और block you based on your communication skills, ठीक है। तो इसीलिए हमारा इसका जो आंसर है वो ये सी वाला हो जाएगा। इसमें हमें कहा गया है on the basis of your communication skills, ठीक है। तो इसीलिए फर्स्ट क्वेश्चन का ये सी वाला ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। इसके बाद चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पर। तो देखिए सेकंड क्वेश्चन में क्या कहा गया है, select the option that corresponds to the following relation below. तो यहाँ पर देखिए एक हमें करके दिखाया गया है, जैसे the better your communication skills are the greater your acceptability, यानी कि जितना अच्छा आपका कम्युनिकेशन स्किल होगा उतना ही आपको लोग पसंद करेंगे, ठीक है। तो अब हमें इन चारों ऑप्शंस में से बताना है कि कौन सा ऑप्शन हमारा राइट होगा। फर्स्ट में कहा गया है the more your exercise the lesser your illness, यानी जितना ज़्यादा आप एक्सरसाइज करेंगे उतना ही कम आपको बीमारी होंगी, ठीक है। तो यहाँ पर मोर और लेजर यानी कि ये एक दूसरे के अपोजिट हैं, तो इसीलिए ये हमारा आंसर नहीं होगा। यहाँ पर देखिए सेकंड में हायर और लोअर है, ये भी अपोजिट है एक दूसरे के, ये भी नहीं होगा। स्मॉलर बिगर ये भी नहीं होगा। यहाँ देखिए हैवियर और हायर है, यानी कि the heavier the violation the higher the penalty, यानी जितना ज़्यादा आप वॉयलेशन करेंगे, कानून को तोड़ेंगे, उतना ही ज़्यादा आपको पेनल्टी देना पड़ेगा। तो ये हमारा डी वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। कैसे, समझिए ध्यान से। यहाँ पर देखिए बेटर और ग्रेटर था, यानी कि ये एक दूसरे के सिमिलर हैं। ऐसे ही हैवियर और हाईएस्ट ये भी एक दूसरे के सिमिलर हैं, लेकिन ये शुरू के ए बी और सी में देखिए यहाँ मोर लेजर था, एक दूसरे के अपोजिट हैं, हायर लोअर था, ये भी एक दूसरे के अपोजिट हैं, इसीलिए ये तीनों हमारे आंसर नहीं होंगे। डी वाला हमारा ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। तो I hope आपको ये हम जो क्वेश्चन नंबर सेकंड है ये समझ में आ गया अच्छे से। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पर। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में बोला गया है select the option that displays what the writer projects with reference to the following. तो यहाँ पर देखिए बोला गया है if such a things happens you should immediately apologise else it may haunt you for life. यानी कि if such a things happens, कोई घटना अगर घटती है, कुछ होता है आपकी लाइफ में, you should immediately apologise, आपको जल्दी से जल्दी उससे यानी कि उसके बारे में क्षमा मांग लेनी चाहिए सामने वाले से, else it may haunt you for life, नहीं तो बाद में आपको अपने लाइफ में पछतावा होगा। तो इस लाइन से जो राइटर है वो क्या प्रोजेक्ट्स करना चाहता है, तो वो जो है कन्विक्शन, यानी कि सी वाला ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। क्योंकि कन्विक्शन का मतलब इस तरह से आप समझ लीजिए कि कन्विक्शन का मतलब होता है बाद में अपने आप को दोषी मानना, तो इसीलिए हमारा ये सी ऑप्शन राइट हो जाएगा थर्ड क्वेश्चन का। ठीक है, आई होप आपको थर्ड अच्छे समझ में आ गया। इसके बाद चलते हैं फोर्थ पर। तो फोर्थ क्वेश्चन में देखिए क्या बोला है, complete the following with a phrase from paragraph 2। तो यहाँ पर ये देखिए हमें ओपिनियन में डैश दिया गया है, यहाँ पर हमें बताना है क्या आएगा, और रीज़न में देखिए हमें ये पूरा दिया गया है। बोला गया है कि their meaning crystallizes perceptions that shape our beliefs, drive our behaviour and ultimately create our world. तो ये हमें जो रीज़न दिया गया है इसका हमें एक फ्रेज बताना है पैराग्राफ सेकंड से। तो देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ इसका आंसर। इसका आंसर हो जाएगा ये आप जो देख रहे हैं द पावर ऑफ वर्ड्स, यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इसीलिए आप अपनी आंसर शीट में इस तरह से बना देना और यहाँ पर आप लिख देंगे द पावर ऑफ वर्ड्स। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा फोर्थ का। अब इसके बाद चलते हैं फिफ्थ क्वेश्चन पर। तो फिफ्थ में बोला गया है according to the writer what is the secret recipe to develop good communication skills, और इसका आंसर हमें पैराग्राफ 1 से बताना है। तो देखिए इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ, इसका आंसर हमें पैराग्राफ 1 से बताना है। तो इसका आंसर हमारा यहाँ से हो जाएगा, learn to observe great communicators and adopt their styles and traits in written and verbal forms. The art of listening and learning from each and every interaction is another secret recipe. तो इसका आंसर आप अपनी आंसर शीट में यहाँ से लर्न टू ऑब्जर्व यहाँ से लेकर यहाँ तक लिखेंगे। ठीक है, तो इस तरह से ये हमारा पूरा आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 5 का। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया। इसके बाद चलते हैं, ये क्वेश्चन नंबर 5 हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर 6 पर चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 6 में क्या बोला है, based on your reading of the text list two reasons why the writer says that learning what not to say is probably more important than learning what to say. यानी कि हमें जो है, हमने जो पैसेज पढ़ा है तो हमें कोई दो रीजंस बताने हैं कि जो राइटर है वो ऐसा क्यों कहता है कि learning what not to say is probably more important, यानी कि कुछ ना कहना ये सीखना ज़्यादा अच्छा है then learning what to say, ये सीखने से कि क्या कहा जाए। ठीक है, तो इसका आंसर हमें पैराग्राफ 2 से बताना है। हमें कोई दो रीजंस बताने हैं कि राइटर ऐसा क्यों कहता है learning what not to say is probably more important than learning what to say. तो देखिए इसका आंसर हमारा हमें पैराग्राफ 2 से बताना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ये देखिए यहाँ से हो जाएगा, learning what not to say is probably more important than learning what to say. As your career develops you will realise that the wise speak less, यानी कि जो बुद्धिमान लोग होते हैं वो कम बोलते हैं। Speak when you have to value to add, यानी कि speak when you have value to add, जब आपके पास कुछ ऐसा हो जो वैल्यूएबल हो तब आपको बोलना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारा आंसर हो जाएगा और आगे लिख देंगे एल्स रिफ्रेन। तो आप इसका आंसर यहाँ से लेकर स्टार्टिंग से लेकर यहाँ तक लिखेंगे रिफ्रेन तक, ठीक है। तो ये हमारा सिक्स्थ का आंसर हो जाएगा। I hope आपको अच्छे समझ में आ गया। इसी में आपको दो रीजंस लिख देना है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 6 को हमने कर लिया। अब इसके बाद अगला है हमारा क्वेश्चन नंबर 7। तो क्वेश्चन नंबर 7 में क्या बोला है, why should you be careful when you tend to be humorous, यानी कि जब आप किसी के साथ मजाक करते हैं, किसी से कोई मजाकिया वर्ड बोलते हैं, अपने दोस्तों से कुछ बोलते हैं, तो मजाक करते टाइम आपको किस बात का ध्यान रखना चाहिए, आपको क्यों केयरफुल होना चाहिए। तो इसका आंसर मैं आपको दिखा देता हूँ। इसका आंसर आप ये आप देख सकते हैं, यहाँ से हो जाएगा never say anything that could offend, यानी कि कुछ ऐसा नहीं बोलना चाहिए हमें जिससे किसी का अपमान हो, ठीक है। Remember you are not a comedian, याद रखना है कि आप एक कॉमेडियन नहीं है। Who must offend as many people as you can to be witty. तो इसीलिए इस क्वेश्चन का आंसर हम यहाँ से नेवर से लेकर यहाँ तक लास्ट तक लिख देंगे। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा जो क्वेश्चन नंबर 7 है उसका, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 7 तक हमने कर लिया। अब इसके बाद नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 8। तो क्वेश्चन नंबर 8 में देखिए क्या बोला गया है, the writer says since our minds are working faster than our speech, यानी कि हमारा जो माइंड है वो हमारे बोलने से ज़्यादा जल्दी जल्दी काम करता है, ज़्यादा जल्दी जल्दी वर्क करता है। We are inclined to speak fast, हम जो है फास्ट बोलते हैं। This does not necessarily mean that the person hearing it will get it any faster, यानी कि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जितना जल्दी जल्दी हम बोल रहे हैं उतना जल्दी जल्दी सामने जो सुनने वाला है वो भी उसको ऑब्जर्व करे, वो भी उसको समझे। तो यहाँ पर बोला है, इसका आंसर हमें पैराग्राफ 3 से देना है। हमसे पूछा गया है कि what actually happens when we speak too fast, यानी कि जब हम बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी बोलते हैं तो एक्चुअली में होता क्या है। तो इन चारों में से हमें राइट ऑप्शन बताना है।
तो देखिए इसका आंसर जो हो जाएगा हमारा ये सी वाला हो जाएगा, यानी कि the person hearing it has difficulty understanding it, यानी कि जब हम फास्ट बोल रहे हैं, जल्दी जल्दी बोल रहे हैं, तो जो सामने सुनने वाला है उसको डिफ़िकल्टी होता है, यानी कि उसको मुश्किल होता है समझने में जो हम बोल रहे होते हैं। तो इसीलिए इसका हमारा ये सी वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 8। इसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 9। तो क्वेश्चन नंबर 9 में हमसे बोला है supply one point to justify the following. तो ये जो आप देख रहे हैं इसका हमें एक जस्टिफिकेशन बताना है, ठीक है, एक पॉइंट हमें इसके जस्टिफिकेशन में बताना है। तो देखिए हमसे क्या बोला है, I spend two third of the time thinking what they want to hear and one third thinking what I want to say. यानी कि इसका मतलब है कि I spend two third of time, ये जो है अब्राहम लिंकन ने बोला है, जब आप पैसेज को पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा। तो वो बोलते हैं कि मैं जो है अपने टाइम का टू थर्ड पार्ट जो है वो ये सोचने में लगाता हूँ कि जो सामने वाला है वो क्या सुनना चाहता है, and one third thinking what I want to say, और वन थर्ड टाइम मैं इसमें लेता हूँ कि मैं क्या बोलना चाहता हूँ, ठीक है। तो इसका हमें वन पॉइंट बताना है इसके जस्टिफिकेशन में, और कैसे बताएंगे हम, चलिए इसका आंसर मैं आपको बताता हूँ। तो इसका आंसर हमें मिलेगा पैराग्राफ 3 में। देखिए इसका आंसर हमें यहाँ से करना है, यहाँ से लेकर this does not necessarily mean that the person hearing it will get it any faster, on the contrary it is always the reverse, so slow down and think before you speak. तो आप इसका आंसर यहाँ से दिस डज नॉट यहाँ से लेकर के यहाँ तक लिखेंगे स्पीक तक, और इसमें आप चाहें तो एक और पॉइंट ऐड कर सकते हैं जो कि हमारा हो जाएगा ऊपर जो है एक पॉइंट ये वाला, speak when you have value to add, यानी कि अभी जो मैंने आपको आंसर नीचे बताया था उसके बाद आप ये वाली लाइन भी लिख सकते हैं यहाँ तक, ठीक है। तो I hope आपको इसका आंसर अच्छे समझ में आ गया है। तो ये हमारा हो जाएगा आंसर। देखिए अभी मैंने आपको आंसर ये बताया था, इसकी हिंदी मैंने आपको नहीं समझाया, हमें जो है यहाँ से लेकर यहाँ तक लिखना था। तो देखिए इसका मतलब हो जाएगा this does not necessarily mean that the person hearing it will get it any faster, यानी कि ये ज़रूरी नहीं है कि जितना जल्दी हम बोल रहे हैं उतना जल्दी ही जो सामने वाला है वो इसको समझ सके, ठीक है। ऑन द कॉन्ट्रेरी यानी कि इसके opposite, it is always the reverse, इसका उल्टा होता है कि सो स्लो डाउन यानी कि धीरे बोलना चाहिए, and think before you speak, और बोलने से पहले हमें सोचना चाहिए, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का। अब इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेंथ पर। तो देखिए क्वेश्चन नंबर टेंथ में क्या बोला गया है, Why should we never cross the boundary while trying to be funny, यानी कि जब भी हम मजाकिया होते हैं, यानी कि जब किसी से मजाक करते हैं तो हमें अपनी बाउंड्री जो है, अपनी लिमिट जो है उसको क्रॉस क्यों नहीं करना चाहिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, because that could offend people, यानी कि ताकि जो सामने वाला व्यक्ति है जिससे हम बात कर रहे हैं, जिससे मजाक कर रहे हैं, उसका अपमान ना हो, उसका इंसल्ट ना हो। तो इसीलिए डी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा टेंथ क्वेश्चन का। ठीक है, तो इस तरह से ये जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन का पैसेज था उसके टोटल टेंथ क्वेश्चन थे, हमने सभी को कर लिया है। इसके बाद हमारा सेकंड पैसेज स्टार्ट हो जाता है और ये भी टेन मार्क्स का ही है। तो चलिए अभी सेकंड पैसेज को करते हैं। इसमें भी हमसे बोला है read the passage given below. तो सबसे पहले हमें इस पैसेज को रीड करना है केयरफुली। ये फर्स्ट पैराग्राफ है, ये सेकंड पैराग्राफ और नीचे ये थर्ड और ये फोर्थ पैराग्राफ। ठीक है, तो इसका एक बार मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो पैसेज है किस बारे में है। तो ये पैसेज हमारा मेनली वाटर और एनर्जी के ऊपर है। ठीक है, यानी कि जो वाटर होता है वो किस तरह से हमारे बॉडी के लिए इम्पोर्टेंट होता है और इसके अलावा जो फूड होता है जिससे हमें एनर्जी मिलता है, तो इन्हीं सब चीज़ों के बारे में इस पैसेज में बताया गया है। ठीक है, एक बार आप इसे अच्छे से पढ़ लेना तो आपको और क्लियरली समझ में आ जाएगा। अब देखिए इसके क्वेश्चंस को करते हैं। तो हमसे बोला है based on your understanding of the passage answer the questions given below. तो फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया है। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में हमसे बोला गया है infer one reason for the following based on information in paragraph one. तो ये जो आप देख रहे हैं इसका हमें एक रीजन बताना है। ठीक है, तो क्या बोला है, biggest single killers of children in the modern world, यानी कि जो मॉडर्न वर्ल्ड है उसमें सबसे बड़ा सिंगल किलर्स चिल्ड्रन का कौन सा है। तो देखिए इसका आंसर हमें जो पैराग्राफ वन है इसमें मिलेगा। यहाँ पर देखिए इसको पढ़िए, dehydration is one of the biggest single killers of children in the modern world. तो आंसर हमें मिल गया क्या, डिहाइड्रेशन। तो इसीलिए ये जो फर्स्ट क्वेश्चन है इसका आंसर आप क्या लिखेंगे, डिहाइड्रेशन। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ डिहाइड्रेशन। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा फर्स्ट क्वेश्चन का। ठीक है, अब इसके बाद चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पर। तो सेकंड क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा है, select the appropriate option to fill in the blanks. तो यहाँ पर क्या बोला है, from paragraph two the interdependence of dash and dash is evident. तो हमें पैराग्राफ टू से बताना है कि the interdependence of dash and dash. तो देखिए पैराग्राफ टू को जब आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा देखिए the interdependence of energy and water is evident, यानी कि आंसर क्या है, एनर्जी एंड वाटर। तो एनर्जी एंड वाटर किस किस ऑप्शन में है, ये देखिए थर्ड ऑप्शन में एनर्जी है और फिफ्थ ऑप्शन में वाटर है। तो थर्ड और फिफ्थ हमारा राइट हो जाएगा, यानी कि ये देखिए सी वाला ऑप्शन हमारा करेक्ट है। ठीक है, तो सेकंड क्वेश्चन का सी ऑप्शन करेक्ट हो गया। अब इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन पर। तो थर्ड क्वेश्चन में क्या बोला है, complete the following analogy correctly with a word या फ्रेज फ्रॉम पैराग्राफ वन। तो देखिए क्वेश्चन क्या है हमारा कि जैसे वाटर डिहाइड्रेशन से रिलेटेड है वैसे ही डैश स्टारवेशन से रिलेटेड होगा, यानी कि क्या हमारा स्टारवेशन से रिलेटेड होगा, इसका हमें क्लू भी दिया गया है। Just like water shortage causes dehydration, similarly dash shortage causes starvation. तो देखिए स्टारवेशन का क्या मतलब होता है, इसका मतलब होता है भूखमरी। तो जैसे वाटर की कमी से डिहाइड्रेशन होता है तो किसकी कमी से स्टारवेशन यानी कि भूखमरी होता है, तो हम सभी को पता है कि फूड की कमी से, तो इसीलिए हमारा इसका आंसर हो जाएगा फूड। ठीक है, तो थर्ड क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया, फूड। I hope आपको समझ में आ गया। अब चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन पर। तो फोर्थ क्वेश्चन में बोला है select the correct option to complete the following sentence. तो यहाँ पर देखिए ये हमारा सेंटेंस है, 1.6 billion are facing economic water shortage means that dash. इसका आंसर हमें पैराग्राफ 3 से बताना है। तो आप पैराग्राफ 3 को देख लेना अच्छे से, मैं आपको इसका आंसर बता देता हूँ कि जो ये डैश है यहाँ पर आगे हमारा क्या आएगा। तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा ये बी वाला, यानी कि existing water sources can not be used because of a lack of investment in water related infrastructure. ठीक है, तो इसका आंसर हमारा ये बी वाला हो जाएगा। I hope आपको समझ में आ गया। देखिए इसकी हिंदी में आपको बता देता हूँ कि ऑलमोस्ट 1.6 बिलियन जो पॉपुलेशन है वो क्या है कि वाटर शॉर्टेज का प्रॉब्लम फेस कर रही है। तो इसका रीज़न क्या है, तो यहाँ पर ये हमारे सेकंड जो ऑप्शन है इसमें हमें दिया गया इसका रीज़न। ठीक है, तो इसीलिए फोर्थ का बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा फिफ्थ क्वेश्चन। तो फिफ्थ में क्या है, by weight an adult human body contains about dash water. तो इसका आंसर हमें मिल जाएगा 60%। जब आप, मैं आपको इसका आंसर दिखाई देता हूँ, देखिए जो हमारा ये फर्स्ट पैराग्राफ है इसमें देखिए by weight about 60% of an adult's human body is water and dehydration is, तो हमें आंसर मिल गया 60%। तो इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा 60%, यानी कि ए ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन पर। तो इसमें बोला है fill in the blank by selecting the correct option. तो यहाँ पर इस ब्लैंक को हमें फिल करना है इन चारों में से करेक्ट ऑप्शन को चूज करते हुए। Dash will put further stress on the water sourcing and supply system by 2050। तो इसका आंसर आप पैसेज को पढ़कर पता करना, मैं आपको इसका आंसर बता देता हूँ। जो इसका आंसर हो जाएगा सिक्स्थ का, ये हमारा हो जाएगा सी वाला, यानी कि इंक्रीज इन वर्ल्ड पॉपुलेशन। ठीक है, तो इसीलिए सिक्स्थ का हमारा ये सी वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। इसका आंसर जो है मैंने आपको बता दिया, इसकी हिंदी आपको बता देता हूँ एक बार कि dash will put further stress on water sourcing and supply system by 250, यानी कि ऐसा कौन सा कारण है जो आगे आने वाले 250 यानी कि 2050 तक टाइम में जो स्ट्रेस है वाटर का, वाटर जो सप्लाई है उसका, वो और बढ़ा देगा। तो इंक्रीजिंग वर्ल्ड पॉपुलेशन यानी कि बढ़ती जनसंख्या है। इसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 7। तो क्वेश्चन नंबर 7 में हमसे बोला है कि substitute the word shortage with one word similar in meaning in the following sentence from paragraph 3। यानी कि ये जो शॉर्टेज वर्ड आप देख रहे हैं इसकी जगह पर हम क्या एक और वर्ड यूज कर सकते हैं, ठीक है, जिसका आंसर हमें पैराग्राफ 3 से बताना है। तो देखिए पैराग्राफ 3 में मैं आपको इसका आंसर दिखा देता हूँ। ये हमारा पैराग्राफ 3 है। तो इसमें देखिए एक वर्ड है यहाँ पर कि lives in areas of physical water scarcity. ये जो स्कैरसिटी है इसका मतलब होता है कमी, और जो शॉर्टेज वर्ड होता है उसका मतलब भी कमी होता है। तो इसीलिए शॉर्टेज की जगह पर हम ये स्कैरसिटी वर्ड का यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए हमारा जो क्वेश्चन नंबर 7 है इसका आंसर हो जाएगा स्कैरसिटी। यहाँ पर हम लिख देंगे स्कैरसिटी, इसका मतलब ही कमी होता है और शॉर्टेज का मतलब ही कमी होता है, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा सेवेंथ का। अब इसके बाद एट्थ क्वेश्चन को करते हैं। तो इसमें हमसे बोला है list any two actions needed on the water front as mentioned in paragraph 4, यानी कि हमें कोई दो एक्शंस बताने हैं जो कि ज़रूरी है वाटर फ्रंट के लिए, जो कि पैराग्राफ 4 में लिखा हुआ है, ठीक है। तो देखिए इसका आंसर मैं आपको दिखा देता हूँ। पैराग्राफ 4 हमारा ये रहा, इसका आंसर यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा। Action needed on the waterfront include a reduction in water usage for agricultural, pump efficiencies, drip irrigation instead of flood irrigation, change in crop patterns, recycling of waters, extensive rain water harvesting programs, stoppage of run offs and water pollution. तो इसका आंसर हम यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख सकते हैं, या फिर इसमें हमें कोई दो एक्शंस के बारे में ही बोला था तो इसमें से आप कोई भी दो एक्शंस लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 8 का। अब इसके बाद हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 9। तो क्वेश्चन नंबर 9 में क्या बोला है, globally what percentage of water consumption is for the agriculture sector, यानी कि जो एग्रीकल्चर सेक्टर है तो इसमें कितना परसेंट वाटर कंजप्शन होता है, कितना परसेंट वाटर जो है वो यूज होता है ग्लोबली, ठीक है, यानी कि वर्ल्ड लेवल पर। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा हमारा, वैसे तो इसका आंसर हो जाएगा 70%। जब आप पैसेज को पढ़ेंगे तो आपको मिल जाएगा पैराग्राफ 3 में। ठीक है, आपको इसका एक आंसर मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। तो देखिए इसका आंसर हमारा जो है 70% ये रहा। आप देख सकते हैं globally about 70% of water consumption is for the agricultural sector. तो ये हमारा आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 9 का। अब इसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 10। इसमें बोला गया है कि select the option that titles paragraphs 1, 3 and 4 appropriately with reference to information in the text. यानी कि जो पैराग्राफ फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ है तो इनके क्या-क्या टाइटल्स हो सकते हैं, और टाइटल्स हमें इस तरह से बताना है कि उनमें जो इंफॉर्मेशन दिया गया है उसके अकॉर्डिंग हमें टाइटल फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ पैराग्राफ का बताना है। और देखिए यहाँ पर हमें ऑप्शंस भी दिए गए हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हमारा ये वाला हो जाएगा, सी वाले में जो ये ऑप्शंस दिए गए हैं इनमें। यानी कि फर्स्ट जब आप पैराग्राफ को पढ़ेंगे तो इसमें जो इंफॉर्मेशन दिया है इसका करेक्ट टाइटल हम ये लिख सकते हैं द ह्यूमन बॉडी, यानी कि फर्स्ट पैराग्राफ में ह्यूमन बॉडी के बारे में मेनली बताया गया है। इसके बाद थर्ड पैराग्राफ जब आप पढ़ेंगे तो इसमें mainly stress on water sources इसके बारे में बात किया गया है, तो इसीलिए थर्ड पैराग्राफ का टाइटल हम ये लिख सकते हैं। और जो फोर्थ पैराग्राफ है इसका टाइटल हो सकता है फॉसिल बेस्ड एनर्जी। ठीक है, तो इस तरह से हमारा टेंथ का ये सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आई होप आपको समझ में आ गया। तो इस तरह से हमने दोनों पैसेज कर लिया। इसके बाद हमारा सेक्शन बी स्टार्ट हो जाता है। तो इसे तो मैंने आपको जो फर्स्ट पार्ट बनाया था उसी में मैंने समझा दिया था।
ठीक है, तो इस तरह से अब हमारा ये जो सेक्शन ए के दोनों पैसेज थे ये मैंने कंप्लीट करा दिया। I hope आपको दोनों पैसेज अच्छे समझ में आ गए हैं। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कर देना ताकि उन्हें भी इससे बेनिफिट मिले। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में जो बेल आइकन आता है उस पर ऑल पे क्लिक कर लेना ताकि नेक्स्ट वीडियो जैसी अपलोड की जाए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम जो इस Sample Paper के आगे के सेक्शंस हैं उनके क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।